कॉन्सेप्ट को थोड़ा ध्यान से समझना, एक्सचेंजिंग वाला ये बड़ा ही स्पेशल है। अगर ये पार्ट वाइज वीडियो चल रहा है तो मैंने आपको पहले बताया था कि EXCHANGE के सेंस में हम लोग फॉर का भी यूज़ करते हैं। हम यहाँ पे फॉर का यूज़ देखेंगे, हम यहाँ पर ऑफ का यूज़ देखेंगे, विद का यूज़ देखेंगे और अबाउट का यूज़ देखेंगे और किसका देखेंगे, और हम एक बार फिर से इनका यूज़ देख लेंगे। जो लोग लगातार वीडियो देखते आ रहे हैं वो एक बात से थोड़ी से परेशान हुए, सर आप बार बार इनको लेके चल रहे हो। देखो प्रेपोजिशन मैंने स्टार्टिंग बताया था कि प्रेपोजिशन एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कभी फिनिश नहीं हो सकता। आप एक करोड़ सेंटेंस बनाइए, एक करोड़ प्रेपोजिशंस वहाँ पे यूज़ होंगी। अब एक करोड़ तरह की होती नहीं है, होती उतनी ही हैं, लेकिन वो बार बार फंक्शन के आधार पे आती हैं अलग अलग। तो हमें वही चीज़ सीखनी है, वही चीज़ मैं क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं काफ़ी कोशिश कर रहा हूँ कि वो क्लियर हो जाएं। हालांकि ये चैप्टर पढ़ाने के बाद, पूरा प्रिपरेशन पढ़ाने के बाद ही शायद मैं खुद भी सेटिस्फाइड ना हूँ अपने आप से, लेकिन अब प्रॉब्लम ये भी कि मैं कब तक पढ़ाऊँगा एक ही चैप्टर को और कहाँ तक पढ़ाऊँगा, तो इम्पॉसिबल हो जाता है। लेकिन एग्ज़ाम में जितना आएगा और जो नॉलेज की ज़रूरी है, जो न्यूज़पेपर के लिए ज़रूरी है, वो हर चीज़ मैं कवर कर रहा हूँ। इस बात के लिए आप टेंशन मत लें बिल्कुल। आइए समझते हैं। तो अगर हम बात करें सेंटेंस से, they will cure him, they will cure him dash this disease. अब अगर हम बात करें कि क्योर इधर पे क्या है, क्योर मेरा एक वर्ब है, इसका ये ऑब्जेक्ट हो गया, ये मेरी हेल्पिंग वर्ब है, ये मेरा सब्जेक्ट है। This disease, अगर मैं बात करूं कि they will cure him, वे उनको उसको सही कर देंगे, किससे कर देंगे, इस डिसीज़ से कर देंगे। तो क्योर एक वर्ब है, तो अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे वर्ब आ गई है तो क्योर देंगे और वो सही हो जाएगा, बात तो ठीक है, EXCHANGE का सेंस आ रहा है। लेकिन यहाँ पे क्योर जो एक वर्ब है और इसने इसको अपना ऑब्जेक्ट बना लिया है, तो यहाँ पे केवल और केवल मेरा आएगा ऑफ। बात समझ में नहीं आई। दूसरा देखो, दे हैव नो क्योर, ये सब्जेक्ट है, ये मेरी मेन वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब इसलिए नहीं क्योंकि अब वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है। नो मेरा एक एडजेक्टिव है और क्योर मेरा हो जाएगा नाउन। यहाँ पे दिस डिसीज, अब ध्यान देना, यहाँ पे क्योर करना है, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो आपको मैं कुछ दे नहीं रहा हूँ, यहाँ पे मैं एक एक्टिविटी कर रहा हूँ और आप बस ले रहे हो। लेकिन मैं कहूँ कि मेरे पास कोई ऐसी चीज़ ही नहीं है जिससे मैं तुम्हें पढ़ा सकूँ, इसका मतलब वो चीज़ आपके पास जाएगी और वो चीज़ मेरे पास आएगी। तो यहाँ पे क्योर जो है वो दिया जाएगा और डिसीज सही होगी, मतलब आपस में एक दूसरे को EXCHANGE कर सकते हैं कि मैं आपको क्योर दूंगा, नाउन है ना, नाउन इधर पे है, दूसरे नाउन को जोड़ना है तो क्योर दिया जा रहा है और बदले पैसा वगैरह मिल जाए डिसीज ख़त्म करने के लिए। तो यहाँ पर आपका यूज़ होगा फॉर।
अब आप सोच सकते हो कि सर यहाँ पे तो क्योर किया जाएगा और उसने कुछ पैसा वगैरह दे करके अपनी डिसीज ठीक करवा ली है। तो देखो यहाँ पे क्योर का खेल था, क्योर जब नाउन की तरह यूज़ होगा तब वो अपने साथ में यूज़ करेगा फॉर, और जब वर्ब की तरह यूज़ होगा तो अपने साथ में यूज़ करेगा ऑफ। एक बात ये भी समझनी थी। अच्छा, ये EXCHANGE वाला भी समझ नहीं आ रहा होगा, मैं समझाता हूँ। ही वॉज फाउंड गिल्टी, ये पैसिव वॉइस में सेंटेंस बना हुआ है कि वो पकड़ा गया, माना गया, हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट गिल्टी। तो he was found guilty, guilty क्या है? गिल्टी ये खुद ही है, अपने आप में सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है। तो ही वॉज फाउंड गिल्टी, अब यहाँ पे आया मेरा, हाँ यहाँ पे मेरा लिखा है थेफ्ट। अब गिल्टी अगर पकड़ा गया है, गिल्टी होना है, तो गिल्टी एक अपराध करने की श्रेणी में आता है। तो इसके ठीक पहले वीडियो मैंने देखा था या आपने भी देखा था कि जो बुरे काम वाले सेंस में वहाँ पे हम लोग ऑफ का यूज़ करते हैं, तो गिल्टी के साथ में भी यूज़ करें हम लोग ऑफ, कन्विक्ट वगैरह शब्द आए थे, तो यहाँ पर तो मेरा ऑफ आ जाएगा उस सेंस में। अब तो आपको ये समझना है कि यहाँ पर ये कल्प्रिट टाइप का है, ठीक है, तो ये पकड़ा गया, मतलब देखो दोनों एक ही तो है ना। अगर मैं तो मैं कहता हूँ कि तुम एक दोषी पहले थे और तुम इस चीज़ में पकड़े गए हो, तो तुम पहले से एक कल्प्रिट थे, एक अपराधी थे, तुम थीफ बन गए, तो बदले में हुआ क्या? कोई EXCHANGE तो हुआ ही नहीं, चीज़ें वही अभी भी हैं। तो यहाँ पे कोई EXCHANGE का सेंस नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे लगाया ऑफ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ही फेल्ट गिल्टी, अब यहाँ पे गिल्टी का सेंस यहाँ पे तो एक अपराधी टाइप का था, लेकिन यहाँ पे फेल्ट गिल्टी का मतलब एम्बेरेस्ड है, मतलब मुझे गिल्टी फील हुआ, मतलब मुझे बड़े बुरा लगा। किस चीज़ का बुरा लगा? नॉट गोइंग देयर, वहाँ जाने के लिए। तो यहाँ पे हम चाहें तो अबाउट को यूज़ कर सकते हैं सेंस पूरा करने के लिए। ही फेल्ट गिल्टी या embarrassed about not going there, उसे बड़ा ही दुख था इस बात का कि वो वहाँ पर नहीं गया। About not going there, sentence गलत नहीं है, इस काम को नहीं किया, इस वजह से वो दुखी था। अगर मैं यहाँ पे डिड नॉट लगा देता है तो इसका मतलब उसको गिल्टी थे ही नहीं, उसको दुख था ही नहीं जाने का। तो जाना तो उसको था लेकिन वो गया नहीं, इस बात का उसे दुख हुआ। तो ये काम हुआ और ये काम नहीं हुआ। ये बातें हम लोग वर्ब में भी डिस्कस कर सकते हैं काफ़ी डिटेल में। अब इस वाले को समझिए, यहाँ पे चार्ज एक वर्ब है, यहाँ पे चार्ज क्या है? ये सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब, ये एडवर्ब, एक्सेप्ट वर्ब, the article के बगल में नाउन, ये नाउन है और ये नाउन है। ये चार्ज मेरी क्या है? ये वर्ब है। जब वर्ब की तरह ये आएगा तो अप-, तब ये अपने साथ में लाती है विद।
ठीक है। और अगर मैं बात करूँ कि चार्ज के संग में यहाँ पे क्या आएगा, देखो यहाँ पे तो ये नाउन है और किस चीज़ का चार्ज लगा, तो आपका आंसर है हुज चार्ज, किस चीज़ का चार्ज आया, तो हम वहाँ पे यूज़ करेंगे ऑफ का। तो यहाँ पे इसके कंडीशन में यूज़ होगा ऑफ, ठीक है। फिर से देखो, unhappiness is result, unhappiness results, jealousy results, इन तीनों में अलग अलग अंतर है। कैसे? Unhappiness is result dash jealousy, unhappiness किस चीज़ का रिजल्ट होता है, किस चीज़ का रिजल्ट होता है, तो आंसर आया ऑफ, क्योंकि हमें मालूम है कि जब भी हुज का रिप्लाई में चाहिए तो हमें ऑफ लगाना होता है। Whose brother, of Ram, Ram का भाई, ठीक है, या राम्स अपोस्ट्रोफी एस, तो अपोस्ट्रोफी एस ना होकर यहाँ पे मैंने ऑफ मान लिया है, क्योंकि अपोस्ट्रोफी एस तो लगेगा ही नहीं। अनहैप्पीनेस रिजल्ट्स डैश ज्वेलसी, अब यहाँ पे देखो ये परिणाम पूछा जा रहा था, यहाँ पे इस रिजल्ट है, यहाँ पे रिजल्ट्स किस चीज़ को दिखाता है, इसका क्या कारण होता है, यानी कि अनहैप्पीनेस कहाँ से आती है, तो यहाँ पे बताया ज्वेलसी से आती है। तो एक कॉज है जो ओरिजिन सोर्स का बारे में बात कर रहा है कि इसका सोर्स क्या है, तो यहाँ पे इसका सोर्स है ज्वेलसी, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका फ्रॉम। फिर से समझना, unhappiness is result, unhappiness result होता है ना कि सोर्स होता है, रिजल्ट होता है ज्वेलसी का, तो ऑफ आया। अनहैप्पीनेस रिजल्ट्स कहाँ से इसका रिजल्ट निकल के आता है, तो आंसर है ज्वेलसी से, तो आ गया मेरा फ्रॉम, क्योंकि यहाँ पे कॉज दे रहा है। Jealousy results dash unhappiness, jealousy इसका रिजल्ट किस चीज़ पे पड़ते हैं, यानी क्या चीज़ निकल के आती है ज्वेलसी से, तो ज्वेलसी रिजल्ट्स what, तो आंसर आया का आया कि अनहैप्पीनेस। अच्छा दूसरी बात ये कि ज्वेलसी, देखो यहाँ पे ये अनहैप्पीनेस इससे निकल के आई थी, लेकिन ज्वेलसी इसको पैदा करेगी, अनहैप्पीनेस को इफेक्ट डालेगी हैप्पीनेस पर और चेंज करेगी अनहैप्पीनेस में। तो जब यहाँ पे चेंजिंग हो रही है तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे इन। अब इनटू क्यों नहीं किया कि ज्वेलसी और अनहैप्पीनेस दोनों चीज़ें एक ही हैं, तो हम यहाँ पे केवल और केवल यूज़ करेंगे इनका ही, क्योंकि इफेक्ट डालने के लिए हम लोग वहाँ पर इनका यूज़ करते हैं। तो अलग अलग सेंस में सेंटेंस मैंने यूज़ किए हैं। ये बात मुझे क्लियर कि ये सेवन, एट और नाइन वाले आपको समझ में नहीं आए होंगे। तो ओवरऑल यहाँ पे ये समझिए कि सेवन, एट, नाइन में अलग अलग कॉन्टेक्स्ट दिया जा रहा है, जिसका मैंने यहाँ पे समझा दिया आपको कैसे कैसे यूज़ हो रहा है, उन कंडीशन में अलग अलग प्रपोजिशंस आएंगी। दूसरी बात ये है कि EXCHANGE का मतलब क्या हुआ। अब EXCHANGE का मतलब जैसे आपको यहाँ पे कहीं भी समझ में नहीं आया हुआ, ये, ये वाले समझ में नहीं आया हुआ क्योर वाला, तो इसका एक तरीका और है। जैसे कि आई बाउट, हम लोग पहले देख चुके हैं इस वाले एग्जाम्पल को, I bought a book, I bought a book dash हंड्रेड रुपीज़, मैंने किताब सौ रुपये में ख़रीदी। इसका मतलब मैंने उसको सौ रुपये दिए, उसने मुझे किताब दी, तो यहाँ पे ये एक नाउन है, तो इसके लिए यहाँ पे EXCHANGE के सेंस में आया फॉर। ऐसे क्योर दिया जा रहा है उस डिसीज़ को, यानी उसके पास क्योर है या नहीं वो तो बात की बात है, लेकिन क्योर दिया जाएगा, डिसीज़ हटाई जाएगी, तो कहीं ना कहीं लेने देने का सेंस है। और क्योर मेरा नाउन इसलिए मेरा फॉर आया है, यहाँ पे क्योर एक वर्ब है तो यहाँ पे मैंने ऑफ का यूज़ किया है। तो क्योर के सेंस यानी क्योर का पार्ट्स ऑफ स्पीच वहाँ पे प्रेपोजिशंस को चेंज कर रहा है। I think यहाँ तक आपकी बातें क्लियर हो गई होंगी।